नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। Purnia के rupauli vidhan sabha seat पर उपचुनाव हो रहे हैं, वोटिंग सुबह से जारी है, लेकिन इसी के साथ कई ऐसे नेता हैं जिनकी इज्जत और प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। देखिए, अब तक जो अपडेट है तकरीबन 10 बजे तक 10% से अधिक वोटिंग जो है वो हो चुकी है। ऐसे में बात अगर इंडिया यानी महागठबंधन और एनडीए गठबंधन की कर ली जाए तो एनडीए से जेडीयू की सीट है, जेडीयू ने कलाधर मंडल को उतारा है। दूसरी तरफ पिछली बार यानी 2020 विधानसभा चुनाव के वक्त महागठबंधन के अंदर सीपीआई चुनाव लड़ी थी, लेकिन सीपीआई तीसरे स्थान पर थी और इस बार आरजेडी चुनाव लड़ रही है। आरजेडी ने Bima Bharti को टिकट दिया है, निर्दलीय ShankarSingh भी मैदान में है। लेकिन हम चर्चा कर रहे हैं उन नेताओं की जिनकी प्रतिष्ठा दांव पर लगी है, जिसमें एक नाम जनता दल यू नीतीश कुमार का भी है। चूंकि नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू का गढ़ rupauli को कहा जाता है और ऐसे में Bima Bharti अब जेडीयू से नहीं बल्कि आरजेडी से चुनाव लड़ रही है। कलाधर मंडल पर भरोसा जताया गया है। तो सवाल है कि क्या नीतीश कुमार अपने किला को बचा पाएंगे, अपने गढ़ को बचा पाएंगे? दूसरी तरफ Purnia से निर्दलीय सांसद pappu yadav को लेकर भी है कि क्या pappu yadav का प्रतिष्ठा बचेगा? अगर rupauli आरजेडी चुनाव हार जाती है तो फिर pappu yadav का जो क्रेज है उस पर बड़ा सवाल खड़ा हो जाएगा। क्योंकि लोकसभा चुनाव में तो आप जीत गए, लेकिन विधानसभा उपचुनाव में आपने आरजेडी Bima Bharti को खुले तौर पर समर्थन कर दिया है और इसीलिए लोग यह कह रहे हैं कि अगर Purnia के rupauli सीट से Bima Bharti चुनाव हार गई तो फिर pappu yadav पर बड़ा सवाल होगा कि क्या pappu yadav का जलवा नहीं दिखा, क्या pappu yadav का जलवा नहीं चला? pappu yadav की बात को लोगों ने सीधे तौर पर इग्नोर कर दिया, खारिज कर दिया। pappu yadav तमाम विपरीत परिस्थिति के बावजूद Purnia सीट से चुनाव जीत जाते हैं, लेकिन जस्ट बाद लोकसभा चुनाव के जस्ट बाद अब उपचुनाव भी हो रहे हैं Purnia के rupauli में। Bima Bharti के इस्तीफे के बाद Bima Bharti इस बार है आरजेडी के टिकट पर चुनाव लड़ रही है। लोकसभा चुनाव में करारी हार हुई है और ऐसे में कहा जा रहा है कि Bima Bharti के लिए rupauli सीट पर वापसी करना एक बड़ा संकट है, क्योंकि उनके पति को लेकर और उनके बेटे को लेकर जो आतंक का माहौल Purnia में बना है, जो कहा जा रहा है कि एक खौफ उनके पति और उनके बेटे का है, ऐसे में जो लोग हैं वो किसी भी हाल में Bima Bharti को देखना पसंद नहीं कर रहे हैं। और बात अगर गढ़ की कर ली जाए, जाति समीकरण की कर ली जाए, तो rupauli जहां गंगोता की बड़ी आबादी है और गंगोता नीतीश कुमार का कैडर वोट बैंक माना जाता है। और ऐसे में कहा जा रहा है कि हो सकता है कि 10 परसेंट पंद्रह परसेंट उस कैडर में Bima Bharti स्वजातीय होने के कारण सेंधमारी कर ले, लेकिन मैक्सिमम जो वोट है 75 परसेंट प्लस जो वोट है वो नीतीश कुमार के साथ है। नीतीश कुमार के साथ इस बार चिराग पासवान भी है जो पिछली बार चुनाव लड़े थे और दूसरे स्थान पर आए थे, और इस बार पासवानों का भी समर्थन है। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार की वापसी तो दिख रही है, लेकिन दूसरी तरफ Bima Bharti की मुश्किलें भी बढ़ती दिख रही है। एक तरफ पति और बेटे को लेकर खबरें आती रही और दूसरी तरफ लोकसभा के बाद विधानसभा चुनाव में भी हार होती नजर आ रही है। हालांकि आज शाम जब वोटिंग प्रतिशत आएगा तो शायद तस्वीरें क्लियर हो जाएगी, लेकिन उससे भी बड़ा सवाल pappu yadav के सामने होगा। pappu yadav भी सोच रहे होंगे कि अगर हार गए तो फिर प्रतिष्ठा जो है, जो दाव पर लगी है, वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि हमने तो समर्थन कर दिया है RJD कैंडिडेट Bima Bharti को। अब देखने वाली बात होगी क्या कुछ तस्वीरें निकलती है, किसका प्रतिष्ठा बचता है और किसका जाता है। आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप अपने चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।